प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे स्वतंत्रता और कानून में संबंध। स्वतंत्रता तथा कानून का संबंध, जो कि राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्यारे विद्यार्थियों, स्वतंत्रता तथा कानून में क्या संबंध है, इसके ऊपर हम चर्चा करें उससे पहले प्रतिदिन जो मैं एक लेक्चर अपलोड करता हूँ उसकी जानकारी आपको हो सके, सूचना आपको मिल सके, इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. Yes, स्वतंत्रता तथा कानून का क्या संबंध है? से प्यारे विद्यार्थियों, स्वतंत्रता तथा कानून के संबंध का जब हम अध्ययन करते हैं तो विद्वानों ने मुख्यतया दो दृष्टिकोण दिए। अर्थात यहाँ पर सभी विद्वानों के विचारों को दो भागों में बांट दिया जाता है। कुछ विद्वान तो ये कहते हैं, क्या कहते हैं कि भाई स्वतंत्रता और कानून एक दूसरे के विरोधी हैं, मतलब यहाँ जहाँ कानून होगा वहाँ स्वतंत्रता नहीं होगी। एक दृष्टिकोण तो ये है, और दूसरा दृष्टिकोण ये है कि बिना कानून के व्यक्ति स्वतंत्र रह ही नहीं सकता। दो दृष्टिकोण हो गए। पहला दृष्टिकोण क्या है कि भाई वास्तव में कानून और स्वतंत्रता ये विरोधी हैं एक दूसरे के। जहां कानून होगा, बहुत ज्यादा कानून होंगे, वहां व्यक्ति स्वतंत्र नहीं रह सकता। एक दृष्टिकोण तो ये कहता है। दूसरा दृष्टिकोण क्या कह रहा है, वो ये कह रहा है कि बिना कानून के व्यक्ति स्वतंत्र नहीं रह सकता। इन दो ही दृष्टिकोणों पर हम चर्चा करेंगे। इसके लिए मैंने आपके लिए दो पार्ट बना दिए हैं। अब इन दोनों पार्टों को हम ठीक से समझें, इसके लिए सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा। मैंने यहाँ डायग्राम बनाया है, आपके लिए डायग्राम समझ आते हैं, दोनों बातें इजीली समझ में आ जाएंगी। ये दो पार्ट हैं जो मैंने बिंदु रूप में भी नोट कर दिया है, परंतु ये डायग्राम आप समझें, इसके आधार पर सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। ध्यान दीजिएगा, व्यक्ति राज्य मतलब व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों का जो आधार होता है, आप नोट करेंगे, वह कानून, अधिकार, स्वतंत्रता, समानता, राजनीतिक बाध्यकारिता, न्याय, कर्तव्य इत्यादि होते हैं। फिर से दोहरा रहा हूं, व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों का जो आधार होता है वह कानून, स्वतंत्रता, समानता, न्याय, अधिकार, कर्तव्य, राजनीतिक बाध्यकारिता होते हैं। जिसमें से हम जो अध्ययन कर रहे हैं वो आज स्वतंत्रता और कानून, स्वतंत्रता और कानून, इन दोनों के संबंध की बात करें तो स्वतंत्रता और कानून ये दोनों ही व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों का आधार है। ये बात स्पष्ट होगी। अब यहाँ ये देखना है कि भाई व्यक्ति स्वतंत्रता चाहता है, राज्य के द्वारा कानून बनाए जाते हैं, तो हमें तो ये देखना है कि स्वतंत्रता और कानून क्या एक दूसरे के विरोधी है या फिर जो कानून है, कानून के बिना व्यक्ति स्वतंत्र नहीं रह सकता। ये दोनों बातें देखनी है। मैंने दोनों बातें नोट कर दी हैं। पहला नोट किया विरोध है, इसका मतलब क्या है कि वास्तव में व्यक्ति की स्वतंत्रता, व्यक्ति की स्वतंत्रता और राज्य के जो कानून होते हैं वास्तव में ये एक दूसरे के विरोधी हैं। कैसे हैं? ये पहला दृष्टिकोण कह रहा है कि भाई वास्तव में जहाँ कानून होंगे वहाँ व्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं रह सकती, मतलब कानून स्वतंत्रता का विरोधी है। नोट करें, कानून स्वतंत्रता का विरोधी है, पहला दृष्टिकोण तो ये कह रहा है। दूसरा दृष्टिकोण क्या कह रहा है कि कानून के बिना स्वतंत्रता संभव नहीं है, मतलब जब तक कानून नहीं होंगे तब तक व्यक्ति स्वतंत्र नहीं रह सकता। क्यों नहीं रह सकता? क्योंकि जो सबल व्यक्ति हैं वो निर्बल, कमजोर, दुर्बल व्यक्तियों को सताएंगे। इसलिए दूसरा दृष्टिकोण कह रहा है कि कानून के बिना स्वतंत्रता संभव नहीं है। इन दोनों ही दृष्टिकोणों पर हम चर्चा करेंगे। ये पहला दृष्टिकोण है, ये दूसरा दृष्टिकोण है। इधर आइएगा, पहला मैंने नोट किया कानून कैसे स्वतंत्रता का विरोधी है। यहाँ मैंने लिखा ना विरोध है, मतलब कानून स्वतंत्रता का विरोधी है। तो मैं नोट भी कर दिया कानून कैसे स्वतंत्रता का विरोधी है, मतलब वास्तविक रूप में जो कानून है व्यक्ति की कानून है वो व्यक्ति की स्वतंत्रता का विरोधी क्यों है, इसका कारण क्या है। तो देखिएगा मैंने यहाँ नोट किया है वास्तविक रूप में व्यक्तिवादी, अराजकतावादी, श्रमिक संघवादी और बहुलवादी ये कानून को स्वतंत्रता का विरोधी मानते हैं। नोट करें, व्यक्तिवादी, अराजकतावादी, श्रमिक संघवादी और बहुलवादी ये कानून को स्वतंत्रता का क्या मानते हैं, विरोधी मानते हैं। फिर से बोल रहा हूं मैं, ये चारों ही विचारधाराएं व्यक्तिवादी, अराजकतावादी, श्रमिक संघवादी और बहुलवादी कानून को स्वतंत्रता का विरोधी मानती है। मतलब ये चारों की चारों विचारधाराएं कानून को, राज्य के द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं, कानून को व्यक्ति की स्वतंत्रता का विरोधी मानते हैं। कौन? ये चारों विचारधाराएं। और ये चार बिंदु के माध्यम से चारों विचारधाराएं समझा दूंगा मैं आपको। फिर यहाँ आप क्रम से लेंगे, पहले है व्यक्तिवादियों का मत। अब ध्यान देंगे व्यक्तिवादियों का मत। देखिएगा वास्तविक रूप में व्यक्तिवादियों का कहना है कि भाई राज्य के द्वारा व्यक्ति के कार्यों में कम से कम हस्तक्षेप किया जाना चाहिए, मतलब जितने कम कानून होंगे उतना ही अच्छा होगा। राज्य की सत्ता जितनी कम होगी उतना ही व्यक्ति स्वतंत्र रहेगा। क्यों? क्योंकि व्यक्तिवादियों का कहना है कि व्यक्ति एक विवेकवान प्राणी है, एक बुद्धिमान प्राणी है, इसलिए व्यक्ति अपने हित में ठीक से निर्णय ले सकता है। अतः ऐसी स्थिति में राज्य को कम से कम हस्तक्षेप करना चाहिए। व्यक्तिवादियों ने ही अहस्तक्षेप का सिद्धांत दिया है, जिसका तात्पर्य है कि राज्य के द्वारा व्यक्ति के आर्थिक गतिविधियों में कम से कम हस्तक्षेप किया जाना चाहिए। मतलब इनका कहना यह है कि जितने ज्यादा कानून होंगे उतना ही व्यक्ति जो है परतंत्र हो जाएगा, और कम से कम कानून होंगे तो उतना ही व्यक्ति स्वतंत्र होगा। इसलिए व्यक्तिवादियों का मूलतः कहना यह है, क्या कहना है कि वास्तव में जो कानून होते हैं वो व्यक्ति की स्वतंत्रता के विरोधी होते हैं, इसलिए कम से कम कानून होने चाहिए। राज्य के द्वारा व्यक्ति के कार्यों में कम से कम हस्तक्षेप किया जाना चाहिए। ये व्यक्तिवादी विचार धारा का मत है या व्यक्तिवादियों का मत है। अब इसे मैंने एक व्याख्यान से लिखा J S Mill, John Stuart Mill, जो कि वास्तविक रूप में एक महान पश्चिमी राजनीतिक विचारक है। इसके ऊपर मैंने सभी वीडियो अपलोड कर दी है, आप लिस्ट में देख सकते हैं पाश्चात्य राजनीतिक विचारधारा के अंतर्गत। मिल, मिल कह रहे हैं कि व्यक्ति अपने ऊपर, अपने शरीर व मन के ऊपर स्वतंत्र है। नोट कीजिएगा, व्यक्ति अपने ऊपर, अपने शरीर व मन के ऊपर स्वतंत्र है। मतलब वास्तव में व्यक्ति अपने शरीर, अपने मन और अपने ऊपर बिल्कुल स्वतंत्र है, अतः राज्य के द्वारा इसके ऊपर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जाना चाहिए। कौन कह रहे हैं ये बात? जी एस मिल। नोट करेंगे। अब इसके बाद में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, जो व्यक्तिवादी हैं वो वास्तव में राज्य को क्या कहते हैं कि राज्य एक आवश्यक बुराई है। एग्जाम पूछ लिया जाता है किसी कॉम्पिटिशन में कि राज्य एक आवश्यक बुराई है, यह निम्न में से किस विचारधारा के द्वारा कहा गया। तो किसके द्वारा कहा गया है? व्यक्तिवादियों का मत है। क्या कहा गया है? राज्य एक आवश्यक बुराई है। मतलब व्यक्तिवादियों का कहना है कि राज्य एक आवश्यक और बुराई, दो बातें, आवश्यक भी है और बुराई भी है। आवश्यक किस लिए है कि भाई वास्तविक रूप में समाज में जो है शांति और व्यवस्था बनी रहे, मतलब व्यक्तियों के आ, मैं ये कहूँगा कि जीवन और संपत्ति की रक्षा करे, इसके लिए तो राज्य आवश्यक है, परंतु राज्य के द्वारा वास्तविक रूप में हिंसा को बढ़ावा दिया जाता है। हम्म, तो ऐसी स्थिति में एक बुराई भी है। मतलब व्यक्तिवादी कह रहे हैं कि राज्य के द्वारा हिंसा को बढ़ावा दिया जाता है और दूसरी तरफ व्यक्ति के जीवन और संपत्ति की रक्षा करता है, दोनों बातें होगी, जीवन और संपत्ति की रक्षा करता है इसलिए आवश्यक है, परंतु राज्य हिंसा को बढ़ावा देता है। आप स्वयं देख सकते हैं वास्तविक रूप में जब से राज्य की स्थापना हुई है तब से किसी न किसी रूप में हिंसा में वृद्धि ही हुई है, ये बात भी सत्य है। तो ये राज्य को एक आवश्यक बुराई मानते हैं। कौन? व्यक्तिवादी। तो नोट करें। अब दूसरा लेते हैं अराजकतावादियों का मत है। जो अराजकतावादी हैं जिन्होंने कि स्पष्ट रूप में कहा है कि भाई राज्य को तो अंततोगत्वा समाप्त हो ही जाना चाहिए, राज्य की कोई आवश्यकता नहीं है। अराजकतावादी तो वास्तविक रूप में राज्य संपत्ति, क्या कहा मैंने, राज्य संपत्ति और धर्म मतलब चर्च, ये तीनों ही संस्थाओं को समाप्त करना चाहते हैं। फिर से बोल रहा हूं मैं, व्यक्तिवादी की बात हो चुकी है। अराजकतावादी क्या कह रहे हैं कि वास्तविक रूप में संपत्ति, नोट करें, संपत्ति, धर्म और राज्य, इन तीनों को ही अराजकतावादी समाप्त करना चाहते हैं। और अराजकतावादियों का कहना है कि समाज में किसी भी रूप में राज्य की कोई आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि वास्तविक रूप में राज्य के कारण हिंसा में वृद्धि हुई है, हिंसा में कमी नहीं हुई है। इसलिए अराजकतावादी कह रहे हैं कि राज्य को तो बिल्कुल समाप्त कर दिया जाना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में हम कह सकते हैं कि अराजकतावादी ये बात स्वीकार कर रहे हैं कि जो कानून है वो व्यक्ति की स्वतंत्रता का विरोधी है। तो नोट करें यहाँ, अराजकतावादी कह रहे हैं कि राज्य एक आवश्यक बुराई है। देखो व्यक्तिवादी कह रहे हैं कि राज्य आवश्यक बुराई है, लेकिन ये कह रहे हैं कि राज्य एक अनावश्यक बुराई है। अराजकतावादी क्या कह रहे हैं? राज्य एक अनावश्यक बुराई है, मतलब राज्य की कोई आवश्यकता ही नहीं है, अराजकतावादी कह रहे हैं। और बुराई इसलिए कि हिंसा को बढ़ा रहा है, हिंसा को बढ़ावा देता है। अनावश्यक इसलिए कि स्वयं समाज के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के जो संगठन होंगे वो किसी न किसी रूप में समाज व्यवस्था को संचालित कर लेंगे, राज्य की कतई आवश्यकता नहीं है। जैसा कि अराजकतावादी एक सादृश्य पद्धति का प्रयोग करते उदाहरण दे रहे हैं कि हमें दो व्यक्ति को खड़ा कीजिएगा, एक बॉक्स लें, बॉक्स संदूक, संदूक में पत्थर डालिएगा, दो व्यक्ति उसको हिला देंगे, पत्थर व्यवस्थित हो जाएंगे। कुशल कलाकार कारीगर भी उसको व्यवस्थित नहीं कर पाएगा इस तरीके से। तो इसी प्रकार से समाज में जब राज्य नहीं होगा तो समाज अपने आप ही व्यवस्थित हो जाएगा। इसलिए अराजकतावादी कह रहे हैं कि राज्य की कोई आवश्यकता नहीं है और राज्य को इसलिए अनावश्यक मानते हैं कि राज्य की कोई आवश्यकता नहीं, राज्य अनावश्यक बुराई है, अराजकतावादी कह रही है बात। अब यहाँ एक व्याख्यान लिखेंगे, गॉडविन, गॉडविन कह रहे हैं कि पूर्ण स्वतंत्रता का अर्थ सरकार का पूर्णतः न होना है। नोट करिए आप, पूर्ण स्वतंत्रता का अर्थ सरकार का पूर्णतः न होना है। फिर से नोट करें, पूर्ण स्वतंत्रता का अर्थ सरकार का पूर्णतः न होना है। किसने कही ये बात? गॉडविन ने। नोट कर लिया, आगे बढ़ते। श्रमिक संघवादी, श्रमिक संघवादियों का मत। श्रमिक संघवादी भी वास्तविक रूप में ये कह रहे हैं कि जो कानून है वो स्वतंत्रता का विरोधी है, और इसी के साथ में उन्होंने कहा है कि भाई वास्तविक रूप में ये राज्य शक्ति का पूर्णतः अंत चाहते हैं। कौन? श्रमिक संघवादी राज्य शक्ति का अराजकतावादियों की तरह पूर्ण अंत चाहते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, श्रमिक संघवादी अराजकतावादियों की तरह राज्य शक्ति का पूर्णतः अंत चाहते हैं। मतलब अराजकतावादी भी राज्य को पूर्ण रूप में समाप्त करना चाहते हैं, श्रमिक संघवादी भी जो है राज्य को पूर्णतः समाप्त करना चाहते हैं, और मैं तो ये कहूँगा कि मार्क्सवादी भी राज्य को पूर्णतः समाप्त करना चाहते हैं, क्योंकि मार्क्सवाद का भी अंतिम लक्ष्य क्या है? किस समाज की स्थापना करना चाहते हैं वो? राज्यविहीन और वर्गविहीन। मार्क्सवाद भी ये चाहता है कि भी राज्य अंततोगत्वा समाप्त हो जाएगा। तो डेफिनेटली आप कह सकते हैं कि श्रमिक संघवादी राज्य शक्ति का पूर्णतः अंत चाहते हैं, मतलब अराजकतावादी की तरह। इसलिए आप ये कहेंगे कि श्रमिक संघवादियों का भी कहना है कि कानून स्वतंत्रता का विरोधी है। चौथा है बहुलवादी। बहुलवादी एच जे लास्की, हैरल्ड जोसेफ लास्की एक बहुलवादी विचारक ही हैं। नोट करेंगे, जो बहुलवादी हैं वो क्या कह रहे हैं कि वास्तविक रूप में प्रभु सत्ता का विरोध करते हैं, राज्य की प्रभु सत्ता का बहुलवादी विरोध करते हैं, और इनका कहना है कि समाज में विभिन्न प्रकार के जो समुदाय होते हैं वो राज्य की तरह ही बराबर है। बस इतना कहा जा सकता है कि भी राज्य समुदायों का भी समुदाय है, लेकिन वास्तविक रूप में देखा जाए तो राज्य की प्रभु सत्ता जो है ना, संप्रभुता है, इसका ये बहुलवादी विरोध करते हैं। तो नोट करेंगे, बहुलवादी राज्य प्रभु सत्ता का विरोध करते हैं और राज्य सत्ता को विभिन्न समुदाय में बांट देना चाहते हैं। नोट करेंगे, मूल बात ये है, इसका निष्कर्ष है कि राज्य सत्ता को विभिन्न समुदाय में बांट देना चाहिए। कौन कहते हैं? बहुलवादी। मतलब इनका कहना है कि राज्य ही सब कुछ नहीं है, राज्य की प्रभु सत्ता का विरोध करते हैं। इनका कहना है कि जो राज सत्ता है, राज सत्ता है उसको समाज में जो विभिन्न समुदाय होते हैं उन्हें बांट देना चाहिए, और जब बांट दिया जाएगा तो डेफिनेटली ये कहा जा सकता है कि बहुलवादी भी ये कहेंगे कि भी जो कानून और स्वतंत्रता का विरोधी है। इसलिए ये चारों ही जो विचारधाराएं वो ये कह रहे हैं कि कानून स्वतंत्रता का विरोधी है। क्लियर? अब दूसरा पार्ट लेते हैं यहाँ ये कि कानून के बिना स्वतंत्रता संभव ही नहीं है। यहाँ तो कह रहे हैं कि कानून स्वतंत्रता का विरोधी है, लेकिन दूसरा दृष्टिकोण कह रहा है कि कानून के बिना स्वतंत्रता संभव नहीं है। तो नोट करें यहाँ कानून कैसे स्वतंत्रता का समर्थक है। दूसरा पार्ट ले, कानून कैसे स्वतंत्रता का समर्थक है। मतलब यहाँ पर जो विद्वान है John Locke, Rousseau, Green, Willoughby और हॉकिंस, हॉकिंस और ऋषि, हॉकिंस और ऋषि, ये विद्वान ये कह रहे हैं कि भाई वास्तविक रूप में यदि कानून नहीं होगा, कानून नहीं होगा समाज के अंतर्गत, तो व्यक्ति स्वतंत्र रह ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि जो सबल व्यक्ति होते हैं, हम्म, शक्तिशाली व्यक्ति होते हैं, वो दुर्बल और कमजोर व्यक्तियों को सताएंगे, परेशान करेंगे, और किसी भी रूप में जो है समाज में व्यवस्था नहीं होगी, मतलब सोशल सिस्टम जो समाज व्यवस्था है वह चरमरा जाएगी, समाज के अंतर्गत अराजकता फैल जाएगी, व्यक्तियों के व्यक्तित्व का विकास किसी भी रूप में नहीं हो सकेगा, किसी भी रूप में व्यक्तियों के अधिकारों की सुरक्षा नहीं हो पाएगी, कोई भी व्यक्ति स्वतंत्र रूप में अपना जीवन व्यतीत नहीं कर पाएगा, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली कहावत चरितार्थ हो जाएगी यदि समाज में कानून नहीं होंगे। ये दृष्टिकोण कहता है। इससे संबंधित जो विद्वान है, समर्थक है, वो उसको मैंने नोट कर दिया है। सभी विद्वानों के नाम नोट कीजिएगा, आपसे एग्जाम पूछा जा सकता है। अब कानून कैसे स्वतंत्रता का समर्थक है, यहाँ मैंने आपके लिए छह पॉइंट्स तैयार किए। पहला है वास्तविक स्वतंत्रता का रूप नकारात्मक न होकर सकारात्मक है। नोट कीजिएगा, वास्तविक स्वतंत्रता का रूप नकारात्मक न होकर सकारात्मक। इसका मतलब क्या है कि ये जो दृष्टिकोण से संबंधित विद्वान है वो कह रहे हैं कि जो वास्तविक स्वतंत्रता होती है उसका रूप नकारात्मक न होकर सकारात्मक, मतलब नकारात्मक रूप में होता है कि भाई वास्तविक रूप में व्यक्ति को कोई भी कार्य करने की स्वतंत्रता दी जाए कि उसके ऊपर कोई प्रतिबंध ना हो, वो स्वतंत्रता है, कोई भी कार्य करे हो, कोई मनाही नहीं है। लेकिन सकारात्मक स्वतंत्रता ये कहेगी, क्या कहेगी कि वास्तविक रूप में व्यक्ति को करने योग्य जो कार्य है वो करने दी जाए, जो करने योग्य नहीं है उसके ऊपर प्रतिबंध लगाया जाए, ये सकारात्मक है। नकारात्मक व्यक्ति को की जो स्वतंत्रता होती है उसके ऊपर कोई प्रतिबंध नहीं है, कोई प्रतिबंध नहीं है। मतलब यहाँ आप ये कहेंगे कि व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वतंत्र है, जैसी उसकी इच्छा वो कार्य करे, ये तो नकारात्मक स्वतंत्रता होगी। तो ऐसी स्थिति में हम कहेंगे कि व्यक्ति की इच्छा है कि आत्महत्या करे तो ये तो यही कहेंगे कि आत्महत्या करने दीजिएगा। लेकिन सकारात्मक स्वतंत्रता कहेगी नहीं, व्यक्ति को करने योग्य कार्य करने दिए जाए। तो व्यक्ति की इच्छा ये नहीं है कि भाई वास्तविक रूप में वो मरे, वो ये आवेश में आकर के दुखी होकर के मर रहा है, लेकिन वास्तविक रूप में करने योग्य कार्य नहीं है, इसलिए उसको नहीं करने दिया जाएगा। ये सकारात्मक स्वतंत्रता है। तो नोट करें, वास्तविक स्वतंत्रता का रूप नकारात्मक नहीं होकर सकारात्मक है। और विलोबी ने लिख भी दिया है यहाँ कि बंधन होते हैं इसलिए तो स्वतंत्रता होती है। मतलब विलोबी कह रहे हैं कि वास्तविक रूप में व्यक्ति की जो इच्छा होती है उसके ऊपर बंधन होते हैं इसलिए तो स्वतंत्रता है। भाई व्यक्ति को जो करने योग्य कार्य करने दिए जाए, करने योग्य कार्य करने दी जाए, जो करने योग्य नहीं है वो नहीं करने दी जाए। मान लीजिएगा एक व्यक्ति पुल से गुजर रहा है और आगे से पुल टूटा हुआ है, वहां पर ए, हमें कहेंगे ट्रैफिक पुलिस वाला है खड़ा हुआ है, उसकी ड्यूटी लगी हुई है, वो बाइक सवार को या फिर जो है मैं ये कहूँगा फोर व्हीलर ड्राइवर को वहाँ रोक रहा है और ये कह रहा है भाई आगे से पुल क्षतिग्रस्त आप मत जाइएगा, तो वहाँ वो रुक जाएगा। तो अब उसको रोका जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि उसकी स्वतंत्रता को छीना जा रहा है, नहीं नहीं नहीं, उसको मरने से रोका जा रहा है। क्या व्यक्ति की इच्छा मरने की है? उसकी मरने की इच्छा तो नहीं है, इसलिए उसको जो रोका जा रहा है ना कि आगे पुल क्षतिग्रस्त मत जाइएगा, तो वास्तव में व्यक्ति को और ज़्यादा स्वतंत्र किया जा रहा है क्योंकि व्यक्ति की इच्छा मरने की नहीं है। तो इस उदाहरण से आप ये समझ सकते हैं। दूसरा है राज्य सत्ता के बिना स्वतंत्रता असंभव है। नोट कीजिएगा, राज्य सत्ता के बिना स्वतंत्रता असंभव है। फिर से नोट करें, राज्य सत्ता के बिना स्वतंत्रता असंभव है।
क्या बोला मैंने? राज्य सत्ता के बिना स्वतंत्रता असंभव है। इसका मतलब ये है कि वास्तविक रूप में यदि राज्य के कानून नहीं होंगे, सत्ता नहीं होगी, तो ऐसी स्थिति के अंतर्गत ये कहा जाएगा कि व्यक्ति की स्वतंत्रता संभव ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि समाज में अगर मान लीजिएगा सत्ता नहीं होगी, कानून नहीं होगी, तो सीधी सी बात है सबल व्यक्ति दुर्बल व्यक्ति को परेशान करेंगे और जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली कहावत चरितार्थ हो जाएगी। इसलिए बिना राज्य सत्ता के व्यक्ति स्वतंत्र रह ही नहीं सकता। और राज्य सत्ता है तो इसका मतलब कानून होंगे, और कानून होंगे तो भाई डेफिनेटली ये बात है सभी अपने अपने कानूनों का पालन करेंगे, जो भी नियम कायदे कानून है उनका पालन करेंगे, पालन करेंगे तो इस सबल व्यक्ति को कमजोर व्यक्ति को परेशान नहीं करेंगे, और यदि परेशान करेंगे तो ऐसी स्थिति में न्यायालय का दरवाजा खटखटाया जाएगा, ठीक है, और वहाँ रक्षा की जाएगी। जॉन लॉक कह रहे हैं कि जहाँ कानून नहीं होता वहाँ स्वतंत्रता भी नहीं हो सकती। जॉन लॉक कह रहे हैं, नोट कीजिएगा, जहाँ कानून नहीं होता वहाँ स्वतंत्रता भी नहीं हो सकती। मतलब वास्तविक रूप में जिस समाज व्यवस्था के अंतर्गत कानून नहीं होंगे वहाँ कोई व्यक्ति स्वतंत्र नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि सबल व्यक्ति दुर्बल व्यक्तियों को परेशान करेंगे, सताएंगे। अब यहाँ एक बात और नोट करेंगे, बारकर, बारकर ने भी मिल को खोखली स्वतंत्रता का मसीहा कहा है। ये एग्जाम पूछ लिया जाता है। बारकर ने भी जे एस मिल को खोखली स्वतंत्रता का समर्थक कहा है, क्योंकि जे एस मिल ने अपनी पुस्तक ऑन लिबर्टी में स्वतंत्रता के अंतर्गत वास्तव में स्वतंत्रता की खुलकर चर्चा की है और यहाँ तक कह दिया वहाँ कि भाई वास्तविक रूप में व्यक्ति को जो उसके निजी कार्य होते हैं वो करने की छूट होती है, इसके ऊपर सरकार के द्वारा, राज्य के द्वारा कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जाता है। इसलिए बारकर ने जो है जे एस मिल की जो स्वतंत्रता से संबंधित विचार है उसको खोखली स्वतंत्रता का मसीहा कहा है। तीसरा है राज्य सत्ता से ही स्वतंत्रता मिलती है। नोट कीजिएगा, राज्य सत्ता से ही स्वतंत्रता मिलती है। फिर से एक बोल रहा हूं, राज्य सत्ता से ही स्वतंत्रता मिलती है। हॉकिंस, नोट करें, राज्य सत्ता से ही स्वतंत्रता मिलती है। इसका मतलब यह कि वास्तविक रूप में यदि राज्य की सत्ता नहीं है तो ये निश्चित है वह व्यक्ति स्वतंत्र रह ही नहीं सकता है। अगर राज्य सत्ता होगी, कानून होंगे, तो भाई यहाँ जो सबल व्यक्ति होते हैं, शक्तिशाली व्यक्ति होते हैं, वो किसी भी रूप में दुर्बल और कमजोर व्यक्तियों को परेशान नहीं करें, और नहीं करेंगे तो फिर डेफिनेटली जो कमजोर हैं, हैं असहाय व्यक्ति हैं, वो भी स्वतंत्र रूप में अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं। या हॉकिंस कह रहे हैं कि व्यक्ति जितनी अधिक स्वतंत्रता चाहता है उतना ही अधिक उसे शक्ति के सामने झुकना होता है। ध्यान दीजिएगा, हॉकिंस कह रहे हैं कि व्यक्ति जितनी अधिक स्वतंत्रता चाहता है उतना ही अधिक उसे शक्ति के सामने झुकना पड़ता है। मतलब सीधी सी बात है कि भैया अगर व्यक्ति स्वतंत्रता चाहता है तो उसको कानूनों का पालन करना पड़ेगा, और हम ये कहेंगे कि शक्ति के सामने उसको झुकना पड़ेगा। शक्ति का मतलब ये है राज्य, राज्य के द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं, जो सत्ता होती है, अथॉरिटी होती है, उसके सामने व्यक्ति को जो झुकना पड़ेगा अगर वो स्वतंत्रता चाहता है, मतलब कानूनों का पालन करना पड़ेगा। अगर कानून ही नहीं होंगे तो डेफिनेटली कहा जा सकता है कि जो है व्यक्ति स्वतंत्र नहीं रह सकता। चौथा है व्यक्तित्व के विकास के लिए कानून आवश्यक है। अब ये सीधी सी बात है कि व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए भी जो है कानून आवश्यक है, जिससे कि उसकी पर्सनैलिटी का विकास हो। अब जब सभी व्यक्ति समाज के अंतर्गत रहेंगे, तो वहाँ राज्य के द्वारा जो भी कानून बनाए जा रहे हैं, भाई समाज का जो संगठित रूप होता है वही तो राज्य कहलाता है। तो राज्य के द्वारा जो कानून बनाए जाएँगे उन कानूनों का यदि व्यक्तियों के द्वारा पालन किया जा रहा है तो उसके व्यक्तित्व का विकास होगा। क्यों? क्योंकि वास्तविक रूप में जो व्यक्तियों को अधिकार दिए गए हैं उन अधिकारों की सुरक्षा तभी तो होगी जब सभी अपने अपने <laughs> कानूनों का पालन करेंगे, और सभी व्यक्ति अपने अपने कानूनों का पालन करेंगे तो निश्चित रूप में उसके व्यक्तित्व का विकास होगा। और पांचवा है कानून अराजकता को रोकता है। सीधी सी बात है, अगर कानून होंगे, कानून होंगे तो समाज व्यवस्था के अंतर्गत अराजकता नहीं फैलेगी। क्यों नहीं फैलेगी? क्योंकि सभी किसी न किसी रूप में कानून के अधीन है, कानून की दृष्टि में, विधि की दृष्टि में सभी समान है। समान है तो सामान्य व्यक्ति से लेकर के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति तक सभी कानून की नज़रों में समान है। किसी भी व्यक्ति विशेष के द्वारा कोई भी अपराध किया जाता है तो कानून की दृष्टि में कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। अगर नहीं किया जाता है तो इसका मतलब ये हो गया कि वास्तव में कानून अराजकता को रोकेगा, मतलब किसी भी रूप में अव्यवस्था नहीं फैलेगी, वो समाज के अंतर्गत शांति व्यवस्था रहेगी, सभी व्यक्ति अपने अपने कार्यों की ईमानदारी से करेंगे। और यदि कानूनी होंगे, कानूनी नहीं होंगे तो वहाँ निश्चित बात है समाज व्यवस्था नहीं होगी, समाज व्यवस्था नहीं होगी तो फिर वहाँ अराजकता फैलेगी, नैतिक अराजकता फैल जाएगी, सभी व्यक्ति एक दूसरे के शत्रु बन जाएँगे। मैं तो ये कहूँगा कि हॉब्स ने जिस प्राकृतिक अवस्था की बात की थी कि भी प्राकृतिक अवस्था के अंतर्गत सबका सबके विरुद्ध युद्ध जैसी स्थिति होती है, हॉब्स कहते हैं प्राकृतिक अवस्था में सबका सबके विरुद्ध युद्ध जैसी स्थिति होती है, तो डेफिनेटली आज भी हमें कह सकते हैं जिस समाज में कानून नहीं होंगे वहाँ वास्तविक रूप में वो हॉब्स की जो प्राकृतिक अवस्था वाली स्थिति है कि सबका सबके विरुद्ध युद्ध, सबका सबके विरुद्ध युद्ध जैसी स्थिति होगी। तो आज भी आप देखेंगे कि जिस देश के अंतर्गत कानून नहीं होंगे, समाज व्यवस्था में कानून नहीं होंगे, वहाँ वास्तविक रूप में कहा जा सकता है कि सबका सबके विरुद्ध युद्ध जैसी स्थिति होगी और जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली कहावत चरितार्थ होगी। <clears throat> और अंतिम छठा है कानून स्वतंत्रता का रक्षक है। ध्यान दीजिएगा, कानून स्वतंत्रता का रक्षक है। अगर किसी भी समाज व्यवस्था के अंतर्गत कानून नहीं होंगे तो व्यक्ति स्वतंत्र नहीं रह सकता, और यदि कानून है तो ऐसी स्थिति में वास्तव में व्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करेगा। कौन करेगा? कानून करेगा। कैसे करेगा? अगर सबल व्यक्ति, शक्तिशाली व्यक्ति, धनवान व्यक्ति <clears throat> निर्बल, दुर्बल और निर्धन व्यक्ति को सता रहा है, परेशान कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में कानून के द्वारा इसकी रक्षा की जाएगी। ठीक है भाई, तो कानून स्वतंत्रता का रक्षक है। और इसके बारे में छठे बिंदु में जीन जैक्स रूसो, जो कि एक संविदावादी विचारक है, समझौतावादी विचारक है, जिन्होंने कि राज्य की उत्पत्ति के बारे में सामाजिक समझौता का सिद्धांत दिया है, जीन जैक्स रूसो ने, हॉब्स ने और जॉन लॉक ने। तो रूसो कह रहे हैं कि जिस कानून को हम अपने लिए बनाते हैं उसका पालन ही स्वतंत्रता है। नोट कीजिएगा, रूसो कह रहे हैं जिस कानून को हम अपने लिए बनाते हैं उसका पालन ही स्वतंत्रता है। मतलब यहाँ जो कानून बनाए जा रहे हैं, जीन जैक्स रूसो कह रहे हैं कि भाई हम कानून बना रहे हैं, स्वयं बना रहे हैं, क्योंकि जीन जैक्स रूसो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र के समर्थक थे। तो ये कह रहे हैं जिस कानून को हम बना रहे हैं उस कानून का पालन यदि हम कर रहे हैं तो हम स्वतंत्र हैं, अन्यथा हम स्वतंत्र नहीं है। तो नोट करें, जिस कानून को हम अपने लिए बनाते हैं उसका पालन ही स्वतंत्रता है। ठीक है भाई, ये <clears throat> जो है छठा तर्क हो गया। इन छह तर्कों के आधार पर आप बतला सकते हैं कि भी कानून कैसे स्वतंत्रता का समर्थक है। दो दृष्टिकोण हो गए। पहला है कानून कैसे स्वतंत्रता का विरोधी है, मतलब यहाँ कानून को स्वतंत्रता का विरोधी माना गया है। और दूसरा है कानून कैसे स्वतंत्रता का समर्थक है। यहाँ वास्तव में कानून को स्वतंत्रता का समर्थक माना गया है कि कानून होंगे तो व्यक्ति स्वतंत्र होगा, कानून नहीं होंगे तो व्यक्ति स्वतंत्र नहीं होगा। यहाँ कहा जा रहा है कि कानून है तो व्यक्ति जो है स्वतंत्र नहीं है। दो दृष्टिकोण हो गए, इन दोनों दृष्टिकोण से आप समझ सकते हैं। फिर मैंने यहाँ लिखा निष्कर्ष। निष्कर्ष का मतलब क्या है कि वास्तविक रूप में कहा जा सकता है कि भाई अगर समाज व्यवस्था को सुचारू रूप में संचालित करना है तो किसी न किसी रूप में कानूनों का होना अति आवश्यक है। परंतु यह भी सत्य है कि कभी-कभी सरकार के द्वारा ऐसा कानून बना दिया जाता है जिससे कि व्यक्ति की स्वतंत्रता को छीना जाता है। यह भी आपको ध्यान में रखना है। मतलब सभी कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता के समर्थक नहीं होते हैं। कभी-कभी कोई कानून वास्तविक रूप में ऐसा बना दिया जाता है कि वो व्यक्तियों की स्वतंत्रता का हनन करता है, मतलब उसको एक प्रकार से अत्याचारी कानून कहा जा सकता है। जैसा कि मैं कहूँगा उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत के अंतर्गत जो ब्रिटिश शासन था उनके द्वारा समय समय पर ऐसे कानून बनाए जाते थे जो कि वास्तविक रूप में जनहित में नहीं थे। जब जनहित में नहीं थे तो वो स्वतंत्रता के समर्थक हो नहीं सकते वो कानून। इसलिए दोनों बातें होगी कि ये बात तो सत्य है कि कानून नहीं हुए तो व्यक्ति की स्वतंत्रता सुरक्षित नहीं रह सकती, लेकिन ये भी बात सत्य है कि सभी कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता के समर्थक नहीं होते हैं। सरकार के द्वारा, राज्य के द्वारा कुछ ऐसे कानून बना दिए जाते हैं जिनसे कि वास्तविक रूप में व्यक्ति की स्वतंत्रता को खतरा होता है, व्यक्ति की स्वतंत्रता को छीन लिया जाता है। तो इसमें दोनों बातें होती हैं, ठीक है भाई। तो ये इसका निष्कर्ष होगा। अब मुझे पूरा विश्वास है आप ये दोनों बातें समझ गए होंगे कि स्वतंत्रता और कानून का क्या संबंध है। ये किसी भी रूप में आपसे एग्जाम पूछा जा सकता है और मैंने इसको बेहतर तरीके से समझा दिया है। मुझे पूरा विश्वास है मेरे प्राण से प्यारे विद्यार्थी, आप स्वतंत्रता तथा कानून के संबंध को ठीक से समझ गए होंगे। Yes, okay, thank you very much, thank you very much.